सीमा पार्ट से देश में हो रही गुस्पैट की घटनाओं के बाद अब मोधी सरकार बड़ा फैसला करने जा रही है सुत्रों से मिली जानकारी के मताबिक अब बॉर्डर सेक्योर्टी फोर्स का अपना अलग एर विंग होगा मामले पर ग्रेह मंतरी राजनाओ सिंग ने BSF-DG के साथ आज बैटक की बैटक के बाद BSF-DG ने बयान दिया कि ग्रेह मंतरी ने मदुगर गुपता कमेटी की रिपोर्ट को लेकर बैटक बुलाई थी बैटग में इस बात पर चर्चा हुए कि कमिटी की सिफारशों को कैसे लागू किया जाए पठानकुटादंकी हमले के बाद मदुकर्म गुपता की अदग्शिता में कमिटी बनाए गई थी जिसे भारत पाकिस्तान सीमा पर कड़ी सुरक्षा विवस्ता के लिए सुझाव देने थी आपको बता दें कि किन सरकार के फैसले के बाद बीसफ जमीन से लेकर हवा तक सीमा पर दुश्मनों पर नज़र रख सकेगी साथी आपको ये भी बता दे कि मौजूदा समय में बीसफ एयर विंग का कुछ हिस्ता डीजी सीय की तरफ से कंट्रोल होता है जबकि MI-17 V5 जैसे हलिकॉप्टर्स एयर फोर्स की तरफ से कंट्रोल किये जाते हैं उरी हमले के बाद स्केंट सरकार का ये एक और बड़ा फैसला होगा इसके जरिये अब बीसफ की शक्ती बढ़ेगी और वो जमीन से लेकर हवा तक दुश्मनों पर नज़र रख सकेगा